वाह my dear students, आप मुझे दिल से ढूंढ रहे थे और मैं आपके सामने आ गया। मैं Mithilesh Sir आपको educationji में स्वागत करता हूं। बच्चों, आप इस चैनल के बारे में जानते हो कि एजुकेशन रिलेटेड इन्फॉर्मेशन, चाहे वो कॉलेज का हो, कोचिंग इंस्टीट्यूट का हो या स्कूल्स का हो, आपको सारा इन्फॉर्मेशन इस चैनल पे मिलता रहेगा। आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं MS ramaiah university का। हाँ बच्चे, ये Banglore का एक यूनिवर्सिटी है, प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, जो 2013 में एस्टेब्लिश्ड हुआ है, 2013 में एस्टेब्लिश्ड हुआ है। इस कॉलेज को मैंने क्यों सिलेक्ट किया आपको बताने के लिए, क्योंकि बच्चा इसका एग्ज़ाम हो रहा है अभी, आपको ये एग्ज़ाम ऑनलाइन दे सकते हो और इसका रजिस्ट्रेशन अभी चालू है, कोई अभी लास्ट डेट नहीं है इसका। मान के चलो कि कम से कम 10-15 अगस्त तक लास्ट डेट हो सकता है। ये जो MS ramaiah university है बच्चा, ये इसका एक पहले से कॉलेज है, MS Ramaiah institute of technology, ये भी Banglore का है, ये कॉलेज है। और ये जो बना है ये यूनिवर्सिटी बना है। यूनिवर्सिटी में क्या होता है, एक तो इंजीनियरिंग का कोर्स है बच्चा, उसके साथ एग्रीकल्चर का भी है, फार्मेसी का भी है, BDS bachelor of dental science का भी है, और जो अदर अप्लाइड साइंसेस के कोर्सेज होते हैं उसका भी है। इस यूनिवर्सिटी का जो पूरा नाम है वो है नाम हुआ Ramaiah university of applied sciences, मतलब जो अप्लाइड साइंसेस के जितने भी कोर्सेज हैं वो सारे हैं। तो बात ये कर लेते हैं कि आपको एडमिशन अगर बीटेक कोर्स के लिए लेना है तो अभी इसका ऑनलाइन टेस्ट हो रहा है जो आप अपने घर से दे सकते हो। हाँ, और इसका जो एग्ज़ाम है बच्चे वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स तीन सब्जेक्ट पूछे जाएंगे और थर्टी थर्टी मिनट्स का क्वेश्चन रहेगा। क्लियर है बच्चों? और इसके लिए आपको जो कुछ रिक्वायरमेंट्स है, ऑनलाइन रिक्वायरमेंट्स है, मतलब कुछ जैसे कि आपका जो ब्राउज़र होना चाहिए वो अपग्रेडेड, मोजिला फायरफॉक्स यूज कर सकते हो आप, क्रोम यूज कर सकते हो, वेबकैम आपके पास होना चाहिए। उसके बाद रिक्वायरमेंट है कि आपका जो नेट का स्पीड है वो 512 kbps कम से कम है तो अच्छा रहेगा। हाँ, तो इस अगर आपका इतना रिक्वायरमेंट आपके घर पे है तो आप टेस्ट दे सकते हो। इस जो कॉलेज का जो फीस है बच्चे वो तीन लाख पच्चीस हज़ार रुपया, three point two five lakh rupees per year fees है कॉलेज का, बीटेक कोर्स का। क्लियर है? हाँ, इसमें जो स्कॉलरशिप भी है कुछ बच्चे, अगर आप स्टेट बोर्ड से हो, जैसे मान लेते हैं सीबीएसई बोर्ड से हो और अदर स्टेट बोर्ड से हो, तो उसका जो परसेंटेज है जो स्कॉलरशिप का वो 75% से अगर ज़्यादा आपका है तो पच्चीस हज़ार रुपया per year, twenty five thousand rupees per year आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगा। उसके बाद और स्कॉलरशिप है जो कर्नाटका स्टेट से है उनके लिए है 80% अगर बोर्ड में है तो उनका क्या हो जाएगा बच्चे, पच्चीस हज़ार रुपया उनका भी डिस्काउंट हो जाएगा, मतलब स्कॉलरशिप मिल जाएगा पर ईयर। उसके बाद जो तेलंगाना स्टेट का है और एक तमिलनाडु के हैं बच्चे, उनके लिए है 85% का क्राइटेरिया, 25,000 रुपीज़ का स्कॉलरशिप मिल जाएगा। क्लियर है बच्चों? हाँ, और जो एग्जाम हो रहा है प्रेजेंटली उसका भी स्कॉलरशिप है। अगर आप 80% से ज़्यादा स्कोर कर लेंगे तो आपको 25,000 का स्कॉलरशिप मिलेगा। तो स्कॉलरशिप बच्चा इन दोनों में से आपको कोई एक ही दिया जाएगा, दोनों नहीं दिया जाएगा। हाँ, अब एक बात कर लेते हैं कि सर इसका जो एडमिशन प्रोसेस है और सिलेक्शन प्रोसेस है वो क्या है। बाबू सिलेक्शन प्रोसेस है, इसमें तीन बेस से एडमिशन हो सकता है। पहला है यूनिगॉज। यूनिगॉज आप जानते होंगे, जब कॉमेड के का फॉर्म अप्लाई किया होगा आपने तो उसके साथ यूनिगॉज एक ऑप्शन आता था, उसको भी अप्लाई मैंने बताया था एक वीडियो में आपको, तो उसको भी अप्लाई करेंगे तो उसके थ्रू अगर एग्जाम आप पास करके रैंक लाके उसके थ्रू भी एडमिशन आप MS ramaiah university में ले सकते हैं। पहला। दूसरा हो गया बच्चे कॉमेड के के अंदर में भी आता है, इसका कुछ सीट वैकेंसी दिया हुआ है, सीट दिया हुआ है इसका मैट्रिक्स कि कॉमेड के के अंदर भी इसका एडमिशन होता है। थर्ड जो ऑप्शन मैंने बताया, जो अभी ऑनलाइन आप टेस्ट घर से दोगे उसके थ्रू भी आपको एडमिशन मिलेगा। तो ये हो गया आपको एडमिशन प्रोसेस। हाँ, आप अगर एडमिशन चाहते हो, इतना फीस अफोर्डेबल है तो इस कॉलेज में एडमिशन ले ले, क्योंकि इस कॉलेज का जो हाईएस्ट प्लेसमेंट बच्चे गए हैं ये 25 लाख रुपीज का गया हुआ है। एवरेज प्लेसमेंट 5 लाख रुपया का ही है, ज़्यादा नहीं है। लेकिन ये उन बच्चों के लिए है बच्चे जिसका आपका ड्रीम है, अगर वो कॉलेज नहीं मिल पा रहा है तो आप क्या करो कि MS ramaiah university में बड़े आसानी से एडमिशन ले सकते हो। और इसका जो क्राइटेरिया है एडमिशन का वो मैंने बता दिया, और थोड़ा सा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी बता देता हूँ। ज़्यादा है ही नहीं, बस 45 परसेंट, फोर्टी फाइव परसेंट ट्वेल्थ में आपको स्कोर करना है। तो ये तो सभी स्टूडेंट के पास होता ही है, तो ये बड़ा आसान है बच्चा। इसीलिए मैं एक comedk Banglore का एक मैं यूनिवर्सिटी बता दिया जिसमें एडमिशन प्रोसीजर थोड़ा ईजी हो, और उन बच्चों का जिसका जेईई मेन में खास परसेंटाइल नहीं है, मान के चलते हैं कि 90 परसेंटाइल से नीचे है, जो ट्वेल्थ में भी बहुत अच्छा स्कोर नहीं है उनका, मान के चलते हैं कि 60, 70 और फिफ्टी परसेंट है ट्वेल्थ में, तो वो क्या करेंगे, इस यूनिवर्सिटी के लिए बच्चा अप्लाई करेंगे। इसमें बहुत सारे कंप्यूटर साइंस के स्पेशलाइजेशन भी है। स्पेशलाइजेशन तो मैंने बता रखा पहले से, फिर भी बता देता हूँ कि आपको कंप्यूटर के कंप्यूटर साइंस के साथ साथ जो स्पेशलाइजेशन आप चूज करेंगे उसमें आपको स्टडी कराया जाएगा। जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का अगर आप चूज करेंगे तो उसको आपको स्पेशल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में पूरा डिटेल से स्टडी कराया जाएगा। उसी तरह से है रोबोटिक्स का भी है बच्चा, हाँ कंप्यूटर साइंस में रोबोटिक्स का भी इसमें ऑप्शन है, तो ध्यान दे देना है। ये मैंने सारे जो डिटेल्स बताए ये बीटेक के लिए है। क्लियर है बच्चों? हाँ। और जो अदर कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, जैसे डेंटल में लेना चाहते हैं, फार्मेसी में लेना चाहते हैं, तो वो भी होम से, अपने घर से टेस्ट दे सकते हैं और उनका अभी चल रहा है। और नीट जो बच्चे बीडीएस में लेंगे उनके लिए नीट क्वालिफाई मस्ट है, उसके बाद भी ये थोड़ा सा टेस्ट इंटरव्यू लेते हैं। क्लियर है बच्चों? बच्चों तो मैंने आपको अच्छे से बता दिया MS RAMAIAH university के बारे में। ये अच्छा यूनिवर्सिटी है और एक रिपोर्टेड यूनिवर्सिटी है, आप इसमें एडमिशन ले सकते हो। अगर आपको फिर भी कोई डाउट रहता है तो हमारे एक्सपर्ट का नंबर है, उनसे कांटेक्ट कर सकते हो। क्लियर है बच्चों? मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye, take care, see you again.